नमस्कार दोस्तों, मैं कुणाल कालरा आपका अपने इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जल पदा, जल तत्व वाली राशियाँ कौन सी होती हैं, कौन से what are the water elements signs, water element zodiac sign कौन से होते हैं, कौन से ऐसे साइन होते हैं जिनके अंदर water elements high होता है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि तीन साइंस होते हैं ऐसे जिनके अंदर water elements high होता है। सबसे पहले होता है Cancer, दूसरा होता है Scorpio और तीसरा होता है पाइसेस। ये तीन साइन होते हैं। अब ये तीनों के water elements होते हैं, मगर ये तीनों में water elements होने के कारण तीनों के स्वभाव में क्या-क्या फर्क आता है, क्या-क्या चीजें इनकी अच्छी होती हैं और क्या-क्या चीजें इनकी खराब होती हैं, water element इनको कहाँ बेनिफिट देता है और कहाँ water element इनको नुकसान देता है, तो उस बारे में इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। हम सब जानते हैं कि हमारा जो शरीर है वो पांच तत्व से बना हुआ है, उस हिसाब से जो ब्रह्मांड है ये भी पांच तत्वों से बना हुआ है, तो ये सारी राशियां भी इस हिसाब से तत्व की होती हैं, ठीक है। अब इसके अंदर एयरी, वाटरी, अर्दी, इस तरह के साइंस होते हैं। तो ये जो वाटरी एलिमेंट्स के साइन होते हैं ये तीन साइन होते हैं, Cancer, Scorpio और मीन। अब Cancer के वाटरी एलिमेंट्स क्या होते हैं? Cancer का जो लॉर्ड हो गया, हम सब जानते हैं Cancer का लॉर्ड हो गया मून। अब Cancer का लॉर्ड अगर मून है तो इसकी जो नेचर के अंदर मून वाली, जिसे हम कहते हैं बेनिफिट्स मिलेंगे। जैसे कैंसेरियंस जो होते हैं ये बहुत क्यूट होते हैं, अट्रैक्टिव होते हैं, इनका जो इमोशंस है या इनका जो वाटरी एलिमेंट है वो इनको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्यूटनेस देता है, अट्रैक्शन देता है, सेंटिमेंट्स इतने ज़्यादा देता है कि लोग इनकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, खींचते हैं। अगर ये अपनी फोटोग्राफ्स डालें या ये इसके अंदर जाएं, अपने <coughs> सोशल मीडियाज़ में जाते हैं या कोई भी ऐसी इंडस्ट्री, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के अंदर जाते हैं या फैशन इंडस्ट्री के अंदर जाते हैं, फैशन से ज़्यादा जिसे हम कहेंगे ग्लैमर इंडस्ट्री के अंदर जाते हैं, तो इन लोगों को ज़्यादा अट्रैक्शन मिलता है और इन लोगों को ज़्यादा बेनिफिट होता है क्योंकि लोग खींचते हैं इनकी तरफ। प्रोडक्ट क्या होता है? प्रोडक्ट एक ऐसी चीज़ होगी, मार्केटिंग कैसी चीज़ क्यों होगी? मार्केटिंग उन लोगों से करवाया जाता है जिनकी तरफ लोग खींचें कि आप चैनल चेंज कर रहे हैं, प्रोडक्ट तो वो आपको हर जगह मिल जाता है। मगर ऐसा क्या होता है, मेन होता है उसको जो एडवर्टाइज करने का जो एम्बेसडर होता है, जो उसका आ, हम कहें एक्टर होता है, वो एक्टर के अंदर जितने अच्छे इमोशन स्किल्स होते हैं या जितने अच्छे कॉम्बिनेशंस होते हैं कि उसके सेंटिमेंट्स और उसके इमोशंस और उसकी एक्टिंग फील करके बाहर आए तो ज़्यादा प्रोडक्ट बिकता है, तो वो चीज़ खिंचती है। तो ये समझ लीजिए फिल्म स्टार्स हो गए या कई लोग हो गए, इनके कैंसेरियन साइंस के होने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं।
तो अगर आपका Cancer Ascendant है तो ये लोगों को ये बेनिफिट होता है, इनकी जो इमोशंस होते हैं वो सेंटिमेंट्स होते हैं, उनको यहाँ बेनिफिट दिलवाते हैं, अट्रैक्शन इनकी तरफ खिंचवाता है। लॉस इनको क्या होता है? लॉस इनका इस तरीके से होता है कि ये लोग बात, छोटी-छोटी बात पे बहुत जल्दी फील कर जाते हैं, क्योंकि फ्लक्चुएशंस है ना, मून हो गया, मून घटता बढ़ता बढ़ता फिर घटता बढ़ता रहता है, उस हिसाब से इनकी जो मूड्स हैं वो भी ऐसे ही घटते बढ़ते रहते हैं। आपको ये सुबह बड़े गुस्से में नजर आएंगे, दो घंटे बाद ये नॉर्मल हो जाएंगे। आपको लगेगा नहीं यार इनकी बात को सीरियस लेना चाहिए, ये बहुत जल्दी रो पड़ेंगे, आप इनकी बात को सीरियस लेंगे मगर ये थोड़ी देर बाद फिर नॉर्मल हो जाएंगे। तो इन लोगों को डील करना, इन लोगों को समझना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ प्रॉब्लम आती है कैंसेरियंस को कि कैंसेरियन अगर आप हैं तो वाटर एलिमेंट के अंदर यहाँ पे इनका water element मून का ये परेशान करता है। घटता बढ़ता साइज के हिसाब से इनके मूड्स, इनके मूड स्विंग्स होते हैं और इनका जो नेचर है वो घटता बढ़ता इस हिसाब से रहता है। अब दूसरे साइन की बात करते हैं। दूसरा साइन है Scorpio. सेम वाटरी एलिमेंट है, मगर यहाँ क्या फर्क होता है, यहाँ मूड स्विंग्स की प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ इसका जो लॉर्ड है वो हो गया मार्स, यानी इसका मतलब यहाँ पे ये जो होंगे ये थोड़ा सा जो अपने इनकी इमोशंस हैं, ये छोटी-छोटी बात इनकी जो, क्योंकि दिल इनका बड़ा, जैसे हम कहते हैं ना वाटर एलिमेंट है तो बहुत इमोशनल होते हैं। अब बहुत इमोशनल होने के कारण ये छोटी-छोटी बात को ना दिल पे लगा लेते हैं। अब Cancer में क्या है कि वो छोटी बात दिल को लगाता है, मगर मून उसके लॉर्ड होने के कारण वो छोटी बात भूल जाता है, फिर मन चेंज हो जाता है तो उस हिसाब से वो भूल जाता है। मगर इसका लॉर्ड होता है मार्स। अब इसका लॉर्ड मार्स होने के कारण ये छोटी-छोटी बात दिल में रखता है और बिच्छू की तरह, क्योंकि इसका लॉर्ड, इसका जो आप साइन आप देख लीजिए बिच्छू है, बिच्छू की तरह ये कभी भी अपने आ, उसका अपमान का बदला लेता है। कैंसेरियन बदले लेने के चांसेस नहीं है, बदला लेने के चांसेस Scorpio के ज्यादा है, क्योंकि इमोशंस के साथ उसको बिच्छू का एक, जिसे हम कहते हैं सपोर्ट मिल गया या बिच्छू का साइन मिल गया, तो उसका जो नेचर है वो बिच्छू की तरह हो जाता है कि वो छोटी सी बात को दिल पे लगा लेता है, उसके साथ कोई गलत करे तो कैंसेरियन माफ कर देगा, Scorpio माफ नहीं करेगा। Scorpio माफ भी नहीं करेगा, उसको ढूंढ के कहीं से भी, चाहे दस साल बाद बदला ले, बदला जरूर लेगा। बदला लेने की जो आदत होगी वो आपको कैंसेरियन में देखने, उसको Scorpio के अंदर देखने को मिलेगी। ये फर्क आपको देखिए, दोनों वाटर एलिमेंट है, मगर ये फर्क आपको Cancer में, क्योंकि Cancer वाला बदला नहीं लेगा, मून है, कमजोर है, छोड़ देगा, मगर मार्स होने के कारण वो बदला लेगा। मैंने बताया था मार्स स्टैंड लेता है, वो बदला लेगा। तो बदला लेने के चांसेस इसके ज्यादा बढ़ गए।
समझ आई? ये फर्क पड़ जाता है। अब तीसरा साइन होता है पाइसिस, मीन राशि। अब मीन के अंदर क्या होता है? मीन भी वाटर एलिमेंट है, मगर इसका साइन है मछली और इसका जो लॉर्ड है वो है जुपिटर। अब जुपिटर एक तरह से माफ करने वाला प्लेनेट है। माफ और सतर्क, सतर्कता ये दोनों जुपिटर की निशानी है। माफ करेगा मगर उससे पहले अपने साथ कुछ गलत होने से पहले सतर्क रहेगा। यहाँ पे बेनिफिट मिल जाएगा जुपिटर लॉर्ड होने के कारण। मून लॉर्ड होने लॉर्ड होने के कारण छोड़ देता था, मंगल लॉर्ड होने के कारण बदला लेता था, मगर यही जुपिटर लॉर्ड होने के कारण कुछ होने से पहले ही वो बंदा साइड हो जाएगा। उसको लगेगा कुछ गलत होने वाला है कि भैया खर्चा आ गया घर पे, घर पे मान लो किसी की शादी आ गई है, अब सारा बोझ उसके ऊपर आएगा, तो वो उससे पहले ही बड़े आराम से साइड हो जाएगा। देख लेते हैं यार, कर लेते हैं, मतलब उसको पता है कि ये सारी परेशानी मेरे पे ही आएगी, वो पहले ही साइड हो जाएगा, जी मेरे पास तो कुछ है ही नहीं। यहाँ पे इमोशंस उसको संभाल के ले जाएंगे साइड पे, तो वो साइड पे निकल जाएगा, वो फंसेगा नहीं, मतलब इतनी जल्दी बातों में आएगा नहीं, आपके साथ रहेगा, उठेगा बैठेगा, आप लोगों को लगेगा आपके बीच का ही एक प्राणी है, एक सदस्य है, मगर जहां बात आएगी उसके ऊपर, उसकी गारंटी की, ऐसी चीज़ों की, वो साइड पे वो कहेगा भैया देखते हैं देखते हैं, तो ये फर्क पड़ जाएगा। वाटरी साइन तो तीनों है, मगर तीनों वाटर वाटरी साइन के अंदर ये फर्क आ जाता है कि क्यों, क्योंकि लॉर्ड चेंज है दोनों के, लॉर्ड चेंज होने की वजह से काफ़ी उनके लॉर्ड, उनके साइंस चेंज होने की वजह से, मछली है पाइसिस, तो लॉर्ड साइंस ये चेंज होने की वजह से इनके नेचर के अंदर फर्क आ जाता है। तो दोस्तों ये इस वीडियो में इतना ही, जल्दी आपसे फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, आपका समय शुभ।